1, 2, 3, start सभापती मोहद्या, मैं रक्षा मंत्राले की मांगों का समर्थन करने के लिए खड़ा हुआ हूँ वर्तमान घटना से पता चलता है कि संसार का हर देश अपनी सुरक्षा के बारे में चिंतित है और उसके लिए हर प्रियत्न कर रहा है इस द्रिश्टी से अन्य देशों की तरह हमारे देश में भी रक्षा मंत्राले का महत्व है मुझे इस बात की खुशी है कि जहां अन्य मंत्राले की उनके पिछले साल के काम के बारे में काफी आलोचना हुई है वहां इस मंत्राले की कम आलोचना हुई है इस से यह साफ पता चलता है कि इस मंत्राले ने पिछले साल अच्छा काम किया है मोटे तोर पर किसी भी देश की सुरक्षा नीती का लक्ष यह होता है कि दूसरे देशों खास तोर पर पडोसी देशों के साथ मित्रता के संबंध स्थापित हों और हम एक देश के मामले में हस्तशेप ना करें लेकिन उसके साथ यहाँ भी जरूरी होता है कि हम अपने देश की सीमाओ और अखंड़ता की रक्षा करें इसलिए हमारे देश का यहाँ कर्तव्य हो जाता है कि हम अपने पडोसियों के कारें पर पूरी नजर रखें क्योंकि आज तक हमारे देश पर जो संकट आए हैं वे हमारे पडोसियों से आए हैं सन 1965 में पाकिस्तान के साथ जो युद्ध हुआ और उसके बाद ताशकंद में जो समझोता हुआ वह केवल एक कागस पर ही कारवाई रह गई पाकिस्तान ने उस पर कोई अमल नहीं किया इस द्रिश्टी से यह बहुत जरूरी है कि हम अपने देश की सुरक्षा का हर तरह से व्यवस्था करें हमारा उद्देश्य दूसरों पर आक्रमन करना नहीं है लेकिन यदि हम पर कोई आक्रमन करें तो हम में इतनी शक्ती अवश्य हुनी चाहिए कि हम उसका दटकर सामना कर सकें आप यह जानते ही होंगे कि पिछले दिनों पाकिस्तान और अमेरिका और चीन काफी एक दूसरे के करीब आ गए है सैन्य मामलों में अमेरिका और चीन से पाकिस्तान को काफी मदद मिल रही है रक्षा मंत्राले की रिपोर्ट में भी यह कहा गया है कि पिछले साल अमेरिका ने पाकिस्तान को पंद्रा सो करोड रुपे की फौजी साहिता दी है आज जहां हम फौजी समान के लिए अपने कारखानों की मदद से अपनी शक्ती बढ़ाने का प्रेत्न कर रहे हैं वहां पाकिस्तान संसार के देशों से फौजी समान खरीद रहा है अपनी नीती के कारण वह सब देशों से लाब उठा रहा है अताहा मेरा यह सुजाओ है कि हम को भी अपनी शक्ती बढ़ाने के लिए संसार के अन्य देशों से अधिक से अधिक फौजी समान खरीदना चाहिए